हाई फ्रेंट्स मेरा नाम जाविर अंसारिया और आप देखरें सरकाई नोकरी यूट्यूब चनल फ्रेंट्स आज के इस पीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं कि अगर आपने पोस्ट आफिस को फॉर्म फिल कर रहे हैं या आप पोस्ट आफिस का फॉर्म का जो की प्राप्त करेंगे आज के इस बीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं कि हाउ टू फॉर्गेट रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पास्वर्ड करना चाहेंगे आप कैसे आप अपना पास्वर्ड प्राप्त कर सकेंगे तो चलिए दोस्तों इसी की टॉपिक पर आज हम बात करेंगे और आप लोग को दिखाएंगे कैसे आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या पास्वर्ड आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने हमारे चनल को अभी तक सब्सक्राइब नह यह पेज का लिंक के जो है वो आपको नीचे डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगा आप किली क करेंगे इस पेज़ और आ जाएंगे यहां पे देखें दोस्तों सर्केल टू का यह वेकेंसी है और बात करें दोस्तों तो इसमें कौन-कौन सी पोश्ट आई है कहां-कहां के पो तो इसमें आपको 442 पोस्ट इसमें आपको मिलेंगी आपको अप्लाई करने के लिए यहां पर देखे दोस्तो इस टेप टू अप्लाई यहां पर दी गई है आपको अगर अप्लाई करना है या रिजिस्ट्रेशन करना है तो बिल्कुल दोस्तो आपको यहां पर क्लिक करना ह और यहां से इस form का registration आप करेंगे और आप form का fee दोस्तों यहां पर click करके आप इस form का fee payment कर देंगे यहां से दोस्तों आप fee जो payment करेंगे वो office द्वारा या कि यानि कि offline आप fee यहां से payment कर सकते हैं और अगर आप online fee payment करना चाहते हैं तो यहां से आप online fee payment कर सकते हैं अब बात करते हैं दोस्तो इस form को apply करने के लिए तो आप बिल्कुल यहाँ पर apply online here दिया है दोस्तो आप यहाँ पर click करके form को apply करेंगे यहाँ जो first number दोस्तो यहाँ से इस form का registration होगा उसके बाद आप यहाँ से login करके form को fill करेंगे अपना form का status दोस्तो अगर आप check करना चाते हैं कि form जो fill किये वो status सही है या गलत है या form आपका submit हुआ है या नहीं तो आप यहाँ से click करके आप status check कर सकते हैं और दोस्तो अगर आपने registration number भूल गया है या password भूल गया है तो आप बिल्कुल यहाँ पर click करेंगे दोस्तो तो आ आप यहाँ से click करके अपना registration number प्राप्त कर सकते हैं्ब हैं अप लोग को बताते हैं कि कैसी से आप registration number प्राप्त करेंगे apply करने के दोस्तो सबसे पहले आप we lluk candidate यहाँ पे आपको पहले registration करें करना हैuben एक पर Kimchi करना के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले आपको अपना पता यह सब सारी सुश details देनी है और उसको आपको पूरा fill करना है आपको यहाँ पर देखें दोस्तों फॉर साथ आपको बताई और उसके बाद दोस्तों आपको apply करने के लिए आपको आना है फिर उसी page पे official website पे यहाँ पे आपको आने के बाद apply online here दिया है दोस्तों आपको इस पर click करके आप login करके form को आप fill कर सकते हैं अब दोस्तों चलिए बात करते हैं forget जो की हमारा main topic है हम बात करते हैं forget करने के है और यहाँ पर दोस्तों जब आप click करेंगे तो आपको देखे यहाँ पर forget registration and fee id यहाँ पर आपको option दी जारी है यहाँ पर दोस्तों आपको इस box में सबसे पहले आपको अपना नाम लिखना है जो आप जिस नाम से form को fill किये हैं वही नाम आपको इस box में लिखना है उसके दोस्तों यहाँ पर आपको passing year लिखना है आप किस year में high school का qualification किस year में किये हैं वह आपको इस box में लिखना है लिखने बाद दोस्तों आपको submit पर click कर लेना है submit पर दोस्तों जैसे ही आप click करेंगे आपका forget जो registration number है वो आपको प्राप्त हो जाएगा और fee ID भी आपको प्राप्त हो जाएगी आप उसके दोबारा आप अपने form को login करके यहाँ से दोस्तों आपको login करना है और login करके आप उस form को अगर पूरा fill नहीं किया है तो आप यह से चेक कर सकते हैं दोस्तों मेरे पास कोई form का application number नहीं है और नहीं मैंने apply किया है कोई form नहीं तो मैं आपको practically दिखाता कि क्या क्या आपको processing करना पड़ेगा वैसे मैंने आपको सारी detail बता दी है कि आपको कहां पर क्या-क्या fill करना है यदि आप लोग को दोस्तों कोई problem हो है तो प्लीज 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 आप हमारे चनल को यहां सा क्लिक करके सब्सक्राइब करें हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए थैक्स फॉर वाचिंग बाइबाए